नेक्स्ट क्वेश्चन 2000 का सवाल है। क्वेश्चन से the frequency order of gamma rays, इसको बी नाम दिया है हमने, एक्सरे उसको ए दिया है, और आपकी अल्ट्रावायलेट रेज uh, क्या होएगा, इनका हमें फ्रीक्वेंसी ऑर्डर बताना है। तो अगेन एक बार फिर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम फिर बना लेते हैं। सो, ये आपकी रेडियो वेव है, रेडियो लिया आपने, उसको माइक्रोवेव में रख दिया, वो आपका रेड हॉट हो जाएगा, उसको इंफ्रारेड पहले लिख लें, वॉलेट इधर आएगा, उसके बाद अल्ट्रा वॉलेट, फिर एक्सरे, फिर गामा, फिर कॉस्मिक रेज आएंगे, ठीक है। तो और यहाँ से यहाँ जब जाते हैं तो फ्रीक्वेंसी आपकी इंक्रीज होती है। हमें इसी पे कमेंट करना है। तो यहाँ पे आपने बी तो दिया है gamma-rays को, सो ये आपका बी है, ऑलराइट, और ए दिया है हमने एक्सरे को, ये आपका ए है, और उसके बाद हमने सी दिया है अल्ट्रा वायलेट रेज को, ये आपका सी है। सो नाउ इसके बेसिस पे अगर फ्रीक्वेंसी क्योंकि यहाँ से यहाँ बढ़ रही है तो हम कहेंगे बी की फ्रीक्वेंसी ज़्यादा होएगी आपकी ए से और वो ज़्यादा होएगी सी से। So B A C that should be the ratio. तो ये हमें ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है B A C, so option number A would be the right answer.